इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे यूपी पॉलिटेक्निक 3rd semester के स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड और थर्मल इंजीनियरिंग। इसकी तैयारी आपको कैसे करनी है आज की इस वीडियो में हम पूरी तरीके से बात करने वाले हैं। और अगर आप एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम अपने इस चैनल पर 3rd semester की क्लासेज स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हम बेसिकली कुछ चैप्टर्स पढ़ाने वाले हैं आपको, जो कि चैप्टर कुछ इस तरीके से हैं: applied mathematics third, mechanics of solid, thermal engineering, workshop technology और इंजीनियरिंग मटेरियल्स। केवल इतना ही सब्जेक्ट हम 3rd semester के स्टूडेंट्स के लिए पढ़ाएंगे। तो अगर आपका कोई सब्जेक्ट इन सब्जेक्ट में से है तो आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं, बहुत जल्द प्रिपरेशन वाली क्लासेस स्टार्ट होंगी। मैं जानता हूं कि मैं बहुत लेट हो गया, बट मेरा उम्मीद ये नहीं था कि मैं इस बार जो है वो 3rd semester की क्लासेस कराऊंगा, बट आप सभी के ज़्यादा रिक्वेस्ट के कारण मैं ये शुरू करने वाला हूं और एग्जामिनेशन टाइम तक आशा करते हैं कि बहुत अच्छे तरीके से आपकी हेल्प कर देंगे। ठीक है, तो इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए भाई, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपने ये ऑब्जर्व किया होगा कि दो सब्जेक्ट आपको काफ़ी ज़्यादा परेशान करते हैं। और इस वीडियो में आ, कुछ डिस्कस करने के पहले मैं ये बात बता दूं कि आपको ये चैनल जो है इस पे आपको जो भी जानकारी बताई जाती हैं वो बिल्कुल सटीक तरीके से बताई जाती हैं। सो अगर आप एक यूपी पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट हैं तो इस चैनल से ज़रूर जुड़िएगा। देखिए, ये जो चैप्टर है मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड, ये काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए दिक्कत खड़ा करता है। इसमें दिक्कत वाली बात कहाँ आती है कि इस सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल होता है और डेरिवेशन होता है। खासकर न्यूमेरिकल आपके एग्जामिनेशन में काफ़ी पूछे जाते हैं और लॉन्ग न्यूमेरिकल होते हैं, ये नहीं कि शॉर्ट होते हैं। इसमें जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे बात करें तो S F D B M D diagram बनाना वाला आता है जो, वो काफ़ी डिफ़िकल्टीज होती है इसमें। सारी चीज़ें हम इस चैनल पे बताएंगे आपको और बहुत ही अच्छे ढंग से बताएंगे। ठीक है, तो इस सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल्स एंड डेरिवेशन होता है, जिसके वजह से स्टूडेंट्स को मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड में काफ़ी दिक्कत आती है। तो हम प्रयास करेंगे कि आप सभी के इस दिक्कत को सॉल्व किया जाए और आपकी कुछ हेल्प की जाए। बात करते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में जो कि 3rd semester mechanical engineering के स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, वो है थर्मल इंजीनियरिंग। इस सब्जेक्ट में बहुत कठिन डेरिवेशन आते हैं, जैसा कि आप पढ़ रहे होंगे तो आपको पता भी होगा। काफ़ी सारे जो है डेरिवेशन है जो कि बहुत लॉन्ग लॉन्ग है, तो उन्हें कैसे तैयार करना है भाई। देखिए, न्यूमेरिकल्स और डेरिवेशन अगर आप तैयार करना चाहते हैं तो आपको प्रैक्टिस रेगुलर करनी होगी।
अगर एक भी दिन आपने प्रैक्टिस नहीं किया तो फिर इसके लिए आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि प्रैक्टिस से हार्ड से हार्ड चीज़ें आसान हो जाती हैं। आपने ऑब्जर्व किया होगा कि कुएं पर जब पानी निकाला जाता है तो रस्सी के कारण कुएं पे जो पत्थर होता है वो घिस जाता है। तो अगर आप जितना मेहनत करेंगे, जितना हार्ड वर्क करेंगे, उतनी कठिन से कठिन चीज़ें भी आपके लिए आसान होती चली जाएंगी। तो इस बात का ज़रा ध्यान रखिएगा। और mechanics of solid, thermal engineering, engineering materials, applied mathematics third और वर्कशॉप टेक्नोलॉजी, इन सब्जेक्ट की तैयारी हम अपने चैनल पे जल्द स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा वेट कर लीजिए और जो भी दिक्कत आती है, जो भी सब्जेक्ट आपका जो है वो कठिन लगता है आपको, हमें कमेंट्स में बताइए, टॉपिक को बताइए, हम जल्द से जल्द आपके लिए क्लासेस स्टार्ट करेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स में बताइए और किसी भी सब्जेक्ट जो भी अब आपको हार्ड लगता है उस पर ज़रा विशेष ध्यान दीजिए, हर सब्जेक्ट से ज़्यादा उस पर टाइम दीजिए, वो चैप्टर आपका बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। यकीन मानिए, मैं अपनी ट्रिक बता रहा हूँ आपको, मैंने खुद इसे फॉलो किया है और मुझे रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा मिला है। तो इस चीज़ को आप भी फॉलो कीजिए और इस चैनल के साथ जुड़ जाइए और इस वीडियो को 3rd semester के स्टूडेंट्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी पता लग पाए कि Pandey ji Technical चैनल पे 3rd semester की क्लासेस स्टार्ट होने वाली है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। God bless you, best of luck for your examination. Thank you so much.